हर्याना विधन सभर चुनाव के चलते जेजेपी और बीएसपी के बीच हुआ गडबंधन एक महीने भी नहीं चल सका दोनों दलों की राजनितिक दोस्ती में चुनाव से पहले ही दरार आ गए सीटों के बटवारे में भेदभाव का आरूप लगाते हुए बिएसपी सुप्रीमो मायावती ने जननायक जनता पार्टी के साथ गडबंधन तोणने का ऐलान कर दिया बिएसपी सुप्रीमो ने लखनव में हर्याणा के पार्टी पदाधिकारियों के साथ दो चरण की मेरतन बैठक के बार रात को दुश्यन चौटाला के नित्यतिवाली जननायक जनता पार्टी के साथ गडबंधन तोणने की घोशना की मायावती ने अपने ट्वीट में लिखा बिएसपी एक राश्य पार्टी है जिसके हिसाब से हर्याणा में होने वाले वधान सभा चुनाव में दुश्यन चौटाला की पार्टी से जो समझोता किया गया था वो सीटों की संख्या और उसके आपसी बत्वारे के मामले में उनके अनुचित रवये के कारण इसे बिएसपी हर्याणा यूनित के सुझाव पर आज समाख कर दिया गया है मायावती ने हर्याणा की सभी सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने का एलान भी किया उन्होंने अगले ट्वीट में लिखा ऐसे इस्तिती में पार्टी हाई कमान ने ये फैसला किया है कि हर्याणा प्रदेश में शीगरे ही होने वाले विधान सभा चुनाव में अब बिएसपी अकेले ही अपनी पूरी तैयारी के साथ यहां सभी सीटों पर चुनाव लड़ेगी एक तरफ जहां मायावती ने अपने ट्वीट में गडबंधन तूटने के पीछे सीटों के घलत बटवारे को कारण बता रही है वहीं दुश्यन चौटाला ने मायावती के ट्वीट पर पलटवार किया है दुश्यन ने अपने ट्वीट में कहा कि जेजेपी स्वर्गिये देविलाल के आदर्शो और बाबा साहिब के सर्वहित की नीकियों पर आगे बढ़ रही है बीएसपी से गडबंधन के बाद हमारी कोशिश, किसान, कमेरों को मजबूत कर पुंजिवादी ताकतों को बाहर करने की रही जेजेपी ने बीएसपी उनके नित्रतु और समर्थकों को ताकत देने में यकीन किया उन्हें 40 सीटों का प्रस्ताव दिया हमारी इच्छा बहुजन समाज को राजनितिक ताकत देने की रही जेजेपी सभी सीटों पर चुनाव लड़ेगी वही हर्याना में विधान सभा चुनाव से ठीक पहले बियस्पी और जेजेपी का गडबंधन पूपने के बाद जेजेपी नीता सकते में आ गये है पिछले महीने 11 अगस्त को दुष्यन चौटाला और सतीश मिश्रा ने दोनों दलों के पीच गडबंधन का एलान किया था गडबंधन के बाद दुष्यन चौटाला ने यहां तक कह दिया था कि मायावती के हाथी पर बैठ कर जेजेपी चंडिगण में सत्ता की चाबी सिर्राज का दर्बार खुलेगी हर्याण में पिछले पांस साल के दौरान बीएसपी का जेजेपी के साथ ये तीसरा गडबंधन था इससे पहले बीएसपी प्रदेश में अभेर सिंग चौटाला के नेत्तित वाली इनेलो और फिर पूरो सांसद राजकुमार सैनी के नेत्तित वाली लोकतंत्र सुरक्षा पार्टी के साथ गडबंधन कर चुकी है आनाइन टीवी के लिए रमेश सिंग की रेपोर्ट